सेंगोल, ठीक है, सेंगोल। ये सेंगोल क्या है? ये सेंगोल अगर आप देखेंगे ना तो सिंपल सा है कि सेंगोल जो है ये चोल के समय में तमिलनाडु के क्षेत्र में जो चोल लोग शासन करता था ना, तो चोल लोग जो है सत्ता हस्तांतरण के लिए इसका प्रयोग करता था सेंगोल का। तो ये सेंगोल जो है वो अंग्रेजों से प्राप्त हुआ था। किसको? तो अंग्रेजों से प्राप्त हुआ था, मतलब पहले पंडित जवाहरलाल नेहरू जो प्रधानमंत्री है उनको प्राप्त हुआ था। तो ये सत्ता हस्तांतरण का एक प्रतीक था, मतलब कि इस तरह से एक छड़ी है और इस छड़िया के ऊपर में यहाँ पर गोल सा है और इसमें ऐसे करके नंदी का यहाँ पर एक मूर्ति बना हुआ है नंदी का, और नंदी का मूर्ति को ये बोला जाता है ये शांति का प्रतीक है, ठीक है। तो ये शांति का प्रतीक के रूप में नंदी का बना हुआ है यहाँ पे, और इस तरह से एक छड़ी है ये, और इसी को ये दर्शाया गया है। और इसको संसद भवन में जहाँ पे भाई साहब जो अध्यक्ष होते हैं वो जहाँ पर बैठेंगे उसी के बगल में इस तरह से एक कांच के ग्लास में इसको पैक करके यहाँ पे रखा गया है, और ये सेंगोल उसी के बगल में रखा रहेगा जो अध्यक्ष रहेंगे। अध्यक्ष जैसे यहाँ बैठे हुए हैं तो भाई सब यहाँ पर जो है इसको कांच के फ्रेमिंग में फ्रेम करके और ये रखा गया है सेंगोल को। ये चोल समय में सत्ता हस्तांतरण का प्रतीक था। सत्ता जिसको जैसे नया शासक बना तो उसको दे दिया, फिर नया बना तो उसको दे दिया गया, इस तरह से सत्ता हस्तांतरण होता था। तो ये प्रतीक के रूप में काम करता था सेंगोल। यही पंडित जवाहरलाल नेहरू को जो लॉर्ड माउंटबेटन अंतिम गवर्नर जनरल आया था उसने इनको दिया था कि लीजिए अब जो है सत्ता का हस्तांतरण आपके हवाले, मतलब अब आपका देश आपके हवाले हो गया, अब बहुत संघर्ष किए भाई साहब, अब अपना शासन सत्ता संभालिए। तो ये काम यहाँ पे सेंगोल का दिया गया है। ये बहुत चर्चे में रहा था, ये सेंगोल क्या है तो हम ये आपको बता दिए। मुख्य रूप से केवल सत्ता हस्तांतरण का एक प्रतीक है और नंदी शांति का प्रतीक के रूप में यहाँ पे देखने को मिलता।